आज के इस वीडियो में Ear Bones Ke Naam और लोकेशन को जानेंगे। मनुष्य के एक कान में तीन बोन होते हैं, क्रमशः मैलियस, इनकस और स्टेप्स। ये तीनों बोन मनुष्य के कान के मिडिल पार्ट में उपस्थित होते हैं। ये ध्वनि कंपनों को, है ना, कान के आंतरिक भाग में, मतलब कान के अंदर पहुंचाने में सहायक होते हैं। ठीक है, ये तीन जो बोन होते हैं ये अलग-अलग आकृति के जैसे दिखाई देते हैं, मतलब अलग-अलग सामानों के जैसे ये दिखाई पड़ते हैं। ठीक है, जैसे कि मैलियस बोन जो है, जो पहला बोन है ड्रम के बाद, ईयर ड्रम के बाद, है ना, पहला बोन जो है पिक्चर में आप देख सकते हैं मैलियस। ये मैलियस बोन है ना, एक हथौड़े की तरह दिखने में लगता है, हथौड़ा मतलब हैमर की तरह दिखने में लगता है, इसलिए मैलियस बोन को हैमर बोन भी कहा जाता है। ठीक है, इसके बाद इनकस बोन है, है ना, तो इनकस बोन जो है वो Anvil, Anvil एक लोहे की तरह होता है जिसपे लोहे, अ, जि-, जिसपे ना छड़ को मूड़ा उड़ा ये सब जाता है ना, तो ये आप पिक्चर में देख सकते हैं ये Anvil है। ठीक है, तो ये Anvil की तरह दिखने में लगता है इनकस, है ना, इसलिए इनकस बोन को Anvil बोन भी कहा जाता है। ठीक है, लास्ट बोन जो है, जो सबसे छोटी बोन है इन तीनों में, और हमारे पूरे शरीर के जो बोन है उन सारे बोनों में सबसे छोटी बोन है स्टेप्स। ठीक है, तो ये स्टेप्स या स्टेपीज बोन जो है वो है ना, घोड़े को, घोड़े के ऊपर जो घुड़सवार बैठते हैं तो उसके पैर रखने वाले जो रकाब जिसको बोला जाता है ना, तो ये रकाब की तरह दिखने में होता है। ठीक है, इसलिए इसको है ना रकाब बोन या Stirrup बोन भी कहा जाता है। ठीक है, तो क्या हो गया ये, सबसे पहले मैलियस बोन को हैमर बोन भी कहा जाता है, तो हैमर बोन किसे कहा जाता है, तो मैलियस बोन को। उसके बाद Anvil बोन किसे कहा जाता है, कौन सा बोन Anvil की तरह दिखाई पड़ता है, तो इनकस बोन जो है वो Anvil की तरह, मतलब लोहे का ये जो होता है ना जिसको निहाई बोला जाता है, उसकी तरह ये दिखाई पड़ता है। कौन, ये इनकस बोन। उसके बाद ये क्या है, स्टेप्स बोन है, तो ये घोड़े की जो रकाब की तरह दिखने में लगता है, इसलिए इसको है ना रकाब बोन हिंदी में कह सकते हैं और इंग्लिश में इसको Stirrup बोन भी कहा जाता है। ठीक है, तो आप अगर गूगल पे या कहीं भी सर्च करते हैं Stirrup बोन तो ये स्टेप्स बोन आएगा। हैमर बोन लिखते हैं तो ये मैलियस बोन आएगा, Anvil बोन लिखते हैं तो इनकस बोन आएगा। ठीक है, अब पिक्चर यहाँ पे है तो पिक्चर में आप देख सकते हैं। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे रकाब है तो रकाब को देख सकते हैं ना, स्टीरप जैसा जो है ये इसी रकाब के जैसा मैलियस बोन है। ठीक है, इन तीनों बोन को शॉर्ट में मिस भी बोला जाता है। ठीक है, एम शुरू में है, उसके बाद आई, फिर उसके बाद एस। ठीक है, इन तीनों को क्रम में मिस मतलब मैलियस, इनकस और स्टेप्स, मैलियस, इनकस और स्टेप्स, ये तीन बोन हो गए। ठीक है, तो एक कान में तीन बोन, तो दोनों कान में तीन तीन छः बोन हो गए। ठीक है, तो मनुष्य के कान में कितने बोन होते हैं, तो छः बोन होते हैं टोटल। ठीक है, उम्मीद करते हैं पूरी समझ में आ गई होगी। ठीक है, thank you so much for watching this video.